हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा आठवीं, जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 41 कराऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर 2021। तो आज की वर्कशीट में हम सर्वसमिका तथा उनके उपयोग के बारे में जानेंगे। देखो, सर्वसमिका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सिर्फ चैप्टर class 8 में ही नहीं, आपको क्लास नाइन्थ में भी मिलेंगी। तो बिल्कुल ध्यान से आज की वर्कशीट को समझिएगा लास्ट तक। कोई भी डाउट हो उसके बाद आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा, ठीक है। देखिए, यहाँ पर आपको चार सर्वसमिकाएँ दे रखी हैं, तो इनको लगाना कैसे है क्वेश्चंस में, वो आज हम सीखने वाले हैं। इसी के साथ साथ स्टार्टिंग में आपको एक चीज़ बता रखी है कि अगर हम देखें कि हम ये सर्वसमिका होती क्या है, कोई आपसे पूछे कि क्या होता है ये सर्वसमिका, तो आप क्या कहने वाले हो। जैसे कि आप लोग जानते हो कि जो पानी और बर्फ़ है वो दोनों मूल रूप से एक ही है, लेकिन अगर आप देखो तो वो दोनों हैं अलग अलग चीज़, उनकी फॉर्म अलग है, पर वो मूल रूप से है तो एक, दोनों बने तो पानी से ही है। उसी तरीके से हम सर्वसमिका के बारे में भी ये कह सकते हैं कि जो उसका बाएं पक्ष और दाएं पक्ष होता है ना, मतलब कि आर एच एस और एल एच एस जो होती है, वो देखा जाए तो दोनों अलग अलग होती है, ठीक है। लेकिन जब हम उसमें चर का मान रखते हैं ना, जो भी दोनों साइड पे चर होते हैं उनका मान रखते हैं, मान रखने के बाद उन दोनों के उत्तर सेम निकल के आते हैं, ठीक है। तो चलो एक उदाहरण से मैं आपको ये समझाती हूँ जो मैंने अभी आपको बताया। यहाँ पर आपके पास एक यहाँ पर दे रखा है x प्लस थ्री और x प्लस फाइव है, ठीक है ना, और यहाँ पर है आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस का एट एक्स प्लस का फिफ्टीन। अब मैं क्या करती हूँ, दोनों पे ही दाएं पक्ष और बाएं पक्ष पे दोनों में x का एक ही मान रख रही हूँ, x का मान सिक्स रख रही हूँ। तो यहाँ भी सिक्स रखा, आप वैसे देख लो ये दोनों अलग अलग है ना, अब मैंने यहाँ भी सिक्स रखा, यहाँ भी सिक्स रख दिया x की जगह, यहाँ भी सिक्स रख दिया, ठीक है। तो सिक्स प्लस थ्री नाइन और सिक्स प्लस फाइव इलेवन, तो आंसर आया नाइन्टी नाइन इस साइड। इस साइड देखो थर्टी सिक्स प्लस सिक्स एट जब फोर्टी एट प्लस का फिफ्टीन, तीनों को प्लस करोगे नाइन्टी नाइन। देख लो जब आपने चर का मान रखा तो दोनों ही सेम आई नहीं आई, लेकिन देखा जाए तो दोनों अलग अलग लग रही थी, ठीक है। तो यही चीज़ है, ठीक है ना। चलिए आप सीखें सर्वसमिकाएं कैसे लगाई जाती हैं। ये चार सर्वसमिकाएं देखो आपको याद करनी है अच्छे से, अगर ये याद नहीं हुई तो आप क्वेश्चंस नहीं कर पाओगे। क्लियर? चलो शुरू करते हैं। पहले एक बार रीड कर लें सर्वसमिका। ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus two A B plus B square. A minus B का होल स्क्वायर होता है A square minus two A B plus B square. A plus B और ए माइनस बी हो तो क्या होता है A square minus B square. X plus A और एक्स प्लस बी की फॉर्म में हो तो क्या होगा X square plus A plus B into X plus A into B, ठीक है ना। देखो पहला प्रश्न है आपके पास, सारे जितने भी प्रश्न आपको ये दे रखे हैं ये सब आपको सर्वसमिका की मदद से ही करने हैं। तो पहला है y प्लस फाइव और y प्लस फाइव, तो यहाँ देखो।
आप देख लो दोनों ही ब्रैकेट में सेम सेम नंबर है, तो मैं इसको y प्लस फाइव का होल स्क्वायर लिख सकती हूँ। तो यहाँ सर्वसमिका लगेगी a प्लस बी के होल स्क्वायर वाली, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है कौन सी सर्वसमिका कहाँ लगेगी। तो ये a प्लस बी का होल स्क्वायर बन रहा है, वो हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर। ध्यान से देखो ए की जगह आपके क्वेश्चन में फाइव है और बी की जगह आपके क्वेश्चन में, सॉरी ए की जगह आपके क्वेश्चन में वाई है और बी की जगह आपके क्वेश्चन में फाइव है। बस ये चीज़ तो दे ही रखी है क्वेश्चन में, आप ये वाली चीज़ लिख दो। ए स्क्वायर मतलब वाई का square, two A B two, A की जगह ए, बी की जगह बी, बी स्क्वायर मतलब फाइव का स्क्वायर, ठीक है। अभी देखो y square plus two five जा टेन वाई प्लस का ट्वेंटी फाइव, ये आपका आंसर। क्लियर? जैसे जैसे क्वेश्चंस आगे करते रहेंगे ये डाउट्स अपने आप क्लियर होते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है आप पे, एक्स प्लस फाइव और एक्स प्लस थ्री, दोनों ब्रैकेट अलग अलग हैं, तो यहाँ पर जो सर्वसमिका लगेगी वो लगेगी एक्स प्लस ए और एक्स प्लस बी वाली, ठीक है। वो होती है हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में ए प्लस बी इंटू में x plus A into B. तो ध्यान से देखो एक्स की जगह एक्स ही है, ए की जगह आपके पास फाइव है और बी की जगह आपके पास थ्री है। बस ये चीज़ तो आपको क्वेश्चन में ही दे रखी है, आप ये वाली चीज़ निकाल दो। एक्स स्क्वायर मतलब x square, A plus B मतलब फाइव प्लस थ्री, एक्स मतलब एक्स, ए इंटू बी मतलब फाइव इंटू थ्री, ठीक है ना। तो x square plus five plus three into eight हो गया यहाँ पर, इंटू एक्स और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये आपका आंसर। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ गए, three A minus two B का होल स्क्वायर। तो देखो यहाँ पर माइनस वाली और स्क्वायर है, तो इसमें सर्वसमिका लगेगी ए माइनस बी के होल स्क्वायर की, जो कि होती है ए स्क्वायर माइनस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर। तो यहाँ पर ए की जगह आपको क्वेश्चन में थ्री ए दे रखा है, बी की जगह आपको टू बी दे रखा है, ठीक है। चलो ए स्क्वायर मतलब थ्री ए का स्क्वायर माइनस टू ए की जगह ए, बी की जगह बी, प्लस बी स्क्वायर मतलब टू बी स्क्वायर, ठीक है ना। तो थ्री ए स्क्वायर मतलब नाइन ए स्क्वायर, याद रखना जो ये स्क्वायर है ये इसके ऊपर भी और इसके ऊपर भी है, ठीक है। अब देखो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व हो गया और ए बी ऐसी है, प्लस टू टू जा फोर और बी स्क्वायर, ये स्क्वायर दोनों पे होता है, ठीक है। तो यही आपका आंसर है। क्लियर? आगे इन्हें प्लस मत करना, ठीक है ना। चलिए अब दो तीन क्वेश्चन हमें दे रखे हैं वो भी देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ दिया five x minus four y का होल स्क्वायर, <coughs> सॉरी, तो माइनस वाले ये तो सेम ए माइनस बी जो भी हम ऊपर लगा के आए हैं वही लगेगी, ए स्क्वायर माइनस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर। अगर ए देखा जाए यहाँ फाइव एक्स है और बी देखा जाए यहाँ पर फोर एक्स है क्वेश्चन में, तो चलिए ए स्क्वायर मतलब फाइव एक्स का whole square minus two A की जगह ए, बी की जगह बी, ठीक है, प्लस बी स्क्वायर मतलब फोर वाई का स्क्वायर।
तो ये स्क्वायर दोनों पे है तो आ जाएगा twenty five x square minus two five जा टेन और टेन फोर जा फोर्टी, एक्स वाई ऐसी है। फोर वाई का स्क्वायर मतलब फोर फोर जा सिक्सटीन और वाई स्क्वायर ऐसी है। ये आपका आंसर क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाते हैं। Two a minus seven b का होल स्क्वायर, सेम ऊपर वाला ही है, वही सर्वसमिका लगने वाली है। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर ही लगेगा, तो ए स्क्वायर माइनस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर, ठीक है ना। ए का मान यहाँ पर टू ए है और बी का मान यहाँ पर सेवन बी है, पुट करते हैं। चलो ए स्क्वायर मतलब टू ए का स्क्वायर <coughs> सॉरी बी स्क्वायर मतलब two a b, sorry two a b का मतलब टू ए बी की जगह बी प्लस बी स्क्वायर मतलब सेवन बी का स्क्वायर, ठीक है। तो ये स्क्वायर दोनों पे है तो फोर ए स्क्वायर, अब इसको इससे इंटू किया टू टू जा फोर और फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, ए बी ऐसी है, ठीक है। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और बी स्क्वायर, यही आपका आंसर। क्लियर। चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। Seven z plus three y और seven z plus three y, आप देख रहे हो दोनों ही ब्रैकेट में सेम चीज़ लिखी हुई है, तो क्या मैं इसको ये लिख सकती हूँ seven z plus three y का होल स्क्वायर पूरे पे स्क्वायर, अभी प्लस वाला है तो प्लस वाली सर्वसमिका लगेगी ए प्लस बी के होल स्क्वायर वाली, ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर। यहाँ देखा जाए तो ए का मान सेवन जेड है, बी का मान थ्री वाई है, ठीक है। चलो मान रखते हैं ए स्क्वायर मतलब सेवन जेड का whole square, two a b two, a की जगह ए बी की जगह बी, ठीक है, और बी स्क्वायर मतलब थ्री वाई का होल स्क्वायर। क्लियर है। सेवन जेड का होल स्क्वायर मतलब फोर्टी नाइन जेड स्क्वायर। अब यहाँ देखो टू थ्री जा सिक्स, सिक्स सेवन जा कितना हो जाएगा फोर्टी टू, और यहाँ पर आ जाएगा y z plus three three जा नाइन वाई स्क्वायर, ये आपका आंसर, ठीक है। ये वाई है, आप इसे फोर मत समझिएगा। क्लियर है। चलिए लास्ट पार्ट है जेड प्लस फोर और जेड प्लस फाइव, अलग अलग है दोनों ही ब्रैकेट में, तो जेड प्लस फोर है और एक है जेड प्लस फाइव, तो सर्वसमिका लगेगी x प्लस ए और x प्लस बी वाली, जब अलग अलग होता है तो वो होती है एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में ए प्लस बी इंटू में x प्लस ए इंटू में बी, ठीक है। ए का मान यहाँ पर फोर है, बी का मान यहाँ पर फाइव है और x का मान यहाँ पर z है, x की जगह यहाँ z है। चलो पुट करते हैं, एक्स स्क्वायर मतलब जेड स्क्वायर हो जाएगा, ए प्लस बी मतलब फोर प्लस फाइव, एक्स का मतलब जेड हो जाएगा, ए इंटू बी मतलब फोर इंटू फाइव, तो z square plus four five जा ट्वेंटी जेड प्लस, गलत गलत फोर फाइव जा नहीं, यहाँ प्लस करना है, फोर प्लस फाइव हो जाएगा nine, nine z plus four five जा ट्वेंटी, ये आपका आंसर।
क्लियर? तो यह था क्वेश्चन नंबर फोर। Worksheet कंप्लीट इसी के साथ। अब एक छोटा सा क्वेश्चन देती हूँ मैं आपको यहाँ पर, होमवर्क क्वेश्चन। आप मुझे बताइएगा कि x प्लस फाइव के होल स्क्वायर, इसको हल करके बताओ जल्दी से कि क्या आंसर आया आपका। ठीक है, देखो कौन सी सर्वसमिका लगेगी और फटाफट से हल करके बता दो। चलो worksheet कंप्लीट हो गई है, कोई भी डाउट हो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। चारों सर्वसमिकाएं अच्छे से याद कर लीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.